नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Vande Matram academy Hisar में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे मैथ्स। मैथ्स में हमारा जो सबसे बेसिक चैप्टर होता है परसेंटेज। आज हम परसेंटेज से अपना शुरुआत कर रहे हैं। ये स्पेशली रहेगा ग्रुप डी और दिल्ली पुलिस के लिए। हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्टिंग से लेके चलेंगे, बिल्कुल जीरो से, और धीरे धीरे जैसे एक बच्चा होता है भाई स्टार्टिंग में घुड़लियाँ चलना सीखता है, फिर धीरे धीरे खड़ा होता है, फिर चलता है, फिर दौड़ता है। हम उसी तरह मैथ्स को पढ़ेंगे, स्टार्टिंग में बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल धीरे धीरे और अंत तक उसके अच्छे लेवल तक के क्वेश्चंस हम करेंगे। तो आइए आज की क्लास हम शुरू करते हैं परसेंटेज चैप्टर के साथ। सबसे पहले भाई हम परसेंटेज के बारे में जानेंगे, परसेंटेज होता क्या है। परसेंटेज परसेंटेज की जो टोटल वैल्यू होती है आप सभी को पता ही होगा, वो होती है हंड्रेड। सो आप सभी ने हर जगह पे सुना होगा भाई कि आपका काम, कोई भी काम है, आपको ये बोलता होगा कि आपका काम हंड्रेड प्रतिशत हो जाएगा। हंड्रेड में से जो भी वैल्यू हमें निकालनी होती है, जो हमें फाइंड करना होता है, वो इसका टोटल वैल्यू हमें हंड्रेड में से निकालना होता है। ठीक है, सबसे पहले हम इसके बिल्कुल बेसिक्स क्वेश्चंस, जैसे कि आपको कोई बोले कि एक प्रतिशत का फ्रैक्शनल वॉल्यूम क्या होगा, तो हम उसको क्या लिखेंगे भाई, एक बटा सौ। एक बटा सौ, एक प्रतिशत का मतलब क्या है कि कुल वैल्यू हमारे पास कितनी है, सौ, और उसमें से हमारे पास हमारे पास कितनी, हमें प्राप्त कितनी हुई, हमें प्राप्त हुई सिर्फ एक, तो ये क्या हो गया हमारा एक प्रतिशत, यानी कि एक बटा सौ। और हम इसी को बोल दें कि दो प्रतिशत, तो हमारे पास क्या होगा कि भाई दो बटा सौ, ये कटेगा एक बटा पचास, यानी कि टोटल हमारे पास कितनी है पचास, और उसमें से जो हमारे हमको प्राप्त हुई, हमने जो निकाल ली वो क्या है भाई दो। ठीक है, आगे हम इसके क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं भाई, बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन लेके चलेंगे स्टार्टिंग में, बिल्कुल बच्चा टाइप। पहला क्वेश्चन है हमारा 400 का 20 प्रतिशत क्या होगा। सबसे पहले हम प्रतिशत निकालना सीखेंगे। प्रतिशत 400 का 20 प्रतिशत क्या होगा। प्रतिशत निकालने के लिए भाई हमें जो वैल्यू दी गई होगी हम उसको सबसे पहले ऊपर लिखेंगे। ऊपर लिखने के बाद जो हमें निकालनी होगी हम उसको उससे गुणा करेंगे, और जो हमारी टोटल वैल्यू है, मैंने अभी आपको बताया था कि हमारी टोटल वैल्यू कितनी होती है 100, हम इसको कितने से भाग कर देंगे भाई, 100 से भाग कर देंगे। देखो जो दो जीरो से दो जीरो कट गई, बीस चौके अस्सी, अस्सी हमारा क्या होगा भाई, अस्सी हमारा राइट आंसर होगा, हमारा सही जवाब होगा। 400 का 20 प्रतिशत क्या होगा भाई, ऑप्शन सी हमारा राइट जवाब होगा और 80 हमारा सही आंसर होगा।
ठीक है भाई, इसके बाद देखो ये बिल्कुल बेसिक से चल रहा है, बिल्कुल जीरो बच्चा टाइप क्वेश्चन है ये। इसके बाद हम थोड़ा सा इसी लेवल के से अभी हमने परसेंटेज निकाला है, कभी हमें परसेंटेज दे देगा, फिक्स वैल्यू पूछ लेगा कि उसका कोई इतना भी प्रतिशत कितना होगा, या कोई भी वैल्यू दे के बोल देगा कि ये किसी वस्तु का 30% या 40% है तो इसका 100% बताओ। इसी तरीके के क्वेश्चंस के साथ हम आगे बढ़ते हैं और हमारा दूसरा क्वेश्चन है कि 400 का कितना प्रतिशत 120 होगा। अभी हमने पिछला क्वेश्चन निकाला था कि 400 का 20% क्या होगा, और अभी हम निकालेंगे कि 400 का कितना प्रतिशत 120 होता है। 400 का कितना प्रतिशत 120 होता है, अभी हम निकालने के लिए हम क्या करेंगे भाई, सबसे पहले हम किसको लेंगे, 400, जो वैल्यू हमें दी गई है। उसके बाद हमारे पास टोटल वैल्यू मैंने आपको बताया था कि टोटल प्रतिशत कितना होता है, 100। 100 कभी भी नहीं बदलता, ये नहीं है कि 400 है तो इसका ये हम बोल देंगे कि नहीं 100% तो नहीं होगा, मैं तो नहीं मानता ये बात, मैं तो रोने लग जाऊंगा। ठीक है, हमेशा ये जो वैल्यू है ये 100 ही रहेगी। ठीक है, इसके बाद हम गुणा करेंगे भाई, हम वैल्यू मानते हैं x किसके बराबर है, ये 120 के बराबर। ठीक है भाई, 120 के बराबर। देखो हम दो जीरो से दो जीरो कट गई, चार एक कम चार और तीस चौका 120, यानी x किसके बराबर आ गया भाई, 30% के बराबर हमें क्या प्राप्त हुआ भाई, x। ठीक है, तो अभी 400 का कितना प्रतिशत 120 होता है, कितना होता है भाई, अभी हमने निकाला 30%, यानी कि ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर होगा। 400 का 120 है वो 30% होगा। ठीक है, चलिए इसी के साथ हम बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चंस की तरफ। कितने का 40%, कितने का 40% 160 के बराबर है। देखिए तीनों क्वेश्चंस में फर्क है। हमने पहले पढ़ा, हमें कोई नंबर दिया था उसका हमें 20% निकालना था, उसके बाद टर्म दे दी, प्रतिशत पूछा कितना प्रतिशत है। अभी हमें पूछा कि वैल्यू क्या है, जो वो वैल्यू बतानी है हमें। वैल्यू की जगह अभी हम क्या ले लेंगे भाई, एक्स। एक्स लेने के बाद कितना प्रतिशत निकालना है हमें, 100 से पूरा पूरा डिवाइड करेंगे, कितना प्रतिशत, 40, किसके बराबर है, 160 के बराबर। जीरो से जीरो कटेगा भाई, ये x है, ये उस साइड जाके क्या होगा, पलट जाएंगे, 160 गुना 10 बटे चार, चार से काट दिया, कितना पे आ गया भाई, 40। 40 पे आने के बाद 40 गुना 10 क्या होगा, 400, यानी कि 400 हमारी जो वैल्यू होगी वही हमारा सही जवाब होगा। यानी इसकी वैल्यू क्या होगी भाई, किसका 40% 160 के बराबर है, 400 का 40% 160 के बराबर है।
ठीक है भाई, सभी ये सेम टाइप से के क्वेश्चन है। इसके बाद हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चंस की। चार मीटर का कितना प्रतिशत 80 सेंटीमीटर होगा? चार मीटर, देखो सबसे पहले ये किसमें दिया हुआ है भाई? मीटर में, सेंटीमीटर में सॉरी, और ये किसमें दिया हुआ है भाई? मीटर में। हम इन दोनों को एक फॉर्म में करेंगे, या तो आप उसको मीटर में कर लो या फिर इसको सेंटीमीटर में कर लो। सबसे आसान रहेगा इसको सेंटीमीटर में करना, क्योंकि एक मीटर के अंदर कितने सेंटीमीटर होते हैं भाई? सौ सेंटीमीटर होते हैं हमारे। यही बात होती है ना, यही बात होती है। एक मीटर के अंदर सौ सेंटीमीटर होते हैं हमारे, ठीक है। तो अभी चार मीटर के अंदर कितने होंगे भाई? चार सौ मीटर होंगे हमारे। एक मीटर के अंदर अगर सौ मीटर होते हैं तो चार मीटर के अंदर कितने होंगे? चार सौ मीटर होंगे। अभी इसने क्या पूछा कि चार सौ का अस्सी सेंटीमीटर, चार सौ सेंटीमीटर ही आ गया अब ये, सॉरी यहां सेंटीमीटर था भाई, चार सौ सेंटीमीटर का अस्सी सेंटीमीटर हमें कितना प्रतिशत है यही निकालना है ना। देखो अभी क्या करेंगे हम, चार सौ, सबसे पहले इसको क्या करेंगे, पूरा पूरा सौ से डिवाइड, यहां पे हम वही ले लेंगे एक्स, और ये क्या हो जाएगा, किसके बराबर निकालना है, अस्सी के बराबर ये निकालना है। दो जीरो से दो जीरो कट गए भाई, चार एक कम चार, और किस पे कटेगा, बीस पे, तो एक्स किसके बराबर आ गया भाई, बीस प्रतिशत। एक्स हमारा जो है वो किसके बराबर होगा भाई, बीस प्रतिशत के बराबर होगा, ठीक है। तो हमारा जो option A, option A is the right answer, ठीक है भाई। इसके बाद ये हमारा बिल्कुल बेसिक, बिल्कुल लो लेवल का बच्चा टाइप जो कभी भी नहीं पूछता भाई, ये बस हमें सीखने के लिए है, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं अगला एक क्वेश्चन, अगली टाइप के, थोड़ा सा हल्का सा इस टाइप के बारे में हम जानेंगे बस इसके, ठीक है, हल्का सा इस टाइप के बारे में समझेंगे बस। जब कभी भी कम दे रखा हो, ज्यादा दे रखा हो, अंतर दे रखा हो, ठीक है, कम ज्यादा या फिर अंतर। देखो अभी किसने क्या दिया, ए बी से 25 प्रतिशत अधिक है तो बी ए से कितना प्रतिशत कम है, ठीक है। देखो सबसे पहले हमें किसी ना किसी वैल्यू का पता होना चाहिए, ठीक है। हमें वैल्यू का पता अभी इसने दे दिया सीधा सा कि ए बी से 25 प्रतिशत अधिक है तो बी ए से कितना प्रतिशत कम होगा। हमारे पास ए और बी की वैल्यू नहीं है ना, तो हम सबसे पहले क्या मानेंगे कि वैल्यू क्या रखनी है हमें, सौ। किसी एक को हम सौ मानेंगे। ए बी से 25 प्रतिशत अधिक है तो जो हमारा बी होगा भाई, हम बी को मान लेते हैं, बी क्या मान लेंगे हम, सौ।
ए बी से 25 प्रतिशत अधिक है। ए अधिक है ना, कितना अधिक है भाई? 25, तो ये कितना हो गया भाई? 125। अगर ये 100 प्रतिशत है तो ये कितना प्रतिशत है भाई? 125 प्रतिशत। आगे इसने पूछा तो बी ए से कितना प्रतिशत कम है। देखो इसके लिए मैं आपको दो चीजें बता रहा हूं। जब कभी भी हमें कम निकालना हो या फिर हमें ज्यादा निकालना हो, कम निकालना हो या फिर ज्यादा निकालना हो, तो हम अगर हमें कम निकालना है तो हम क्या करेंगे, दोनों का अंतर और उसको भाग दे देंगे हम ज्यादा वैल्यू से और गुणा में कर देंगे भाई 100। ठीक है, देखो सीधी सी बात, अगर कम पूछ रहा है तो ज्यादा, ज्यादा पूछ रहा है तो कम, उल्टे काम करने हैं भाई, उल्टे काम तो बचपन से करते आए हो। ठीक है, सारे के सारे उल्टे काम करे हैं अभी तक, एक आधा होगा जो शरीफ है, नहीं बाकी सारे के सारे उल्टे काम करे हैं। इसमें देखो कम में क्या लिखना है, ज्यादा और ज्यादा में क्या लिखना है भाई, कोई फर्क नहीं है, बस अंतर बटे कम गुणा 100, ये दोनों चीजें बस आपको पढ़नी है। ये आपकी जो ऐसे टाइप के क्वेश्चंस होंगे ये उसी से सोल्व हो जाएंगे। देखो अभी बी कितना था 100, ए कितना है भाई 125। अगर बी 100 है ये 125, इनके बीच में डिफरेंस यानी कि अंतर कितने का है भाई 25 का। निकालना क्या है कम, कम निकालना है तो हम क्या करेंगे, देखो अंतर 25 बटे ज्यादा वैल्यू कौन सी है भाई 125 और गुणा किससे करना है 100 से। 100 से गुणा करने के बाद हम काटेंगे 25 एक कम 25, 25 पंजे 125, 5 से काटेंगे 5 एक कम 5 और 20 पंजे 100। हमारे पास क्या आ गया, कितना कम है भाई 20 प्रतिशत। यही हमारा जवाब होगा, option C is the right answer. 20 प्रतिशत हमारा सही जवाब होगा। ठीक है भाई, धन्यवाद दोस्तों, आज की क्लास में हम इतना ही करेंगे, बाकी मिलते हैं कल कंटिन्यू इसी क्लास में। ओके, धन्यवाद।